Hello everyone, सो यहाँ मैं आप लोगों को बता देती हूँ मैं क्या क्या शॉपिंग करके लाई थी। सो ये कुरकुरे का पैक है, तो ये पाँच पाँच रुपये वाले जो पैकेट होते हैं तो इसमें बारह पंद्रह यूनिट आती हैं। तो मैं यही लेकर आती हूँ क्योंकि जब भी बच्चे को खाने का मन हो तो एक पैकेट दे देती हूँ। अगर बड़े पैकेट लेकर आती हूँ ना तो ये जो है बड़े पैकेट पूरा ही फिनिश कर देते हैं। एक कुरकुरे का पैक लिया था, साथ में ही चौकोस का पैक लिया है और यहाँ पर एक के जी ये नारियल का पैकेट लेकर आई थी। साथ में ही यहाँ पर जो है पाँच सौ ग्राम किशमिश है, आधा के जी काजू है, साथ में ही ये सोन पपड़ी लेकर आई हूँ। तो ये मेरी सासू माँ के लिए क्योंकि उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और साथ में यहाँ पर एक गाला का मैं स्क्रब लेकर आई थी और साथ में ही ये एक के जी अखरोट है और इसके साथ में ही यहाँ पर लिए हैं आधा के जी बादाम। तो ये जितने भी ड्राई फ्रूट हैं सो ये मेरे जो हैं सासू माँ के लिए हैं। और साथ में यहाँ पर एक ये छोटा सा बिस्किट का पैकेट लेकर आई थी पार्ले जी का, तो इसमें एक एक रुपए वाले पैक है। साथ में ये कि क्रीम वाले बिस्किट लेकर आई थी और इसके साथ यहाँ पर ये लेकर आई थी कोकोनट वाटर, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा निकला, फर्स्ट टाइम हमने ट्राई किया था। और इसके साथ यहाँ पर लेकर आए हैं जूस। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं निक्कू के पापा कर रहे हैं टिक्कू का प्रोजेक्ट तैयार। सो टिक्कू को स्कूल से प्रोजेक्ट मिला हुआ था, सो यहाँ पर निक्कू और निक्कू के भैया दोनों ही यहाँ पर हेल्प कर रहे हैं। सो बस टिक्कू यहाँ पर काफ़ी खुश हो रहे हैं। और ये प्रोजेक्ट जो है काफ़ी लेट नाइट ये लोग रेडी कर रहे थे, तो मैं जो है रूम में सो गई थी। और इसके बाद बस यहाँ पर आ, ये गणेश जी हैं तो हमारे टिक्कू ने बनाए हुए थे। सो बस यहाँ पर जो है ना मॉर्निंग में पेंट कर रहा है, तो स्कूल जाने के लिए रेडी हो चुका था। और ये क्लिप कुछ पहले की है, सो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई थी, सो मैं अभी कर रही हूँ। और साथ में यहाँ पर ये गणपति बप्पा जो है ना सूख गए थे, तो बस हमारे निक्कू ने कलर कर रहे थे। और यहाँ पर बस इसने जो है ना वाइट कलर ही किया था, तो बस जो है अपने हिसाब से उसने बनाया, पर काफ़ी अच्छे बने हुए थे ये हमारे गणपति बप्पा। सो इनको भी जो है हमने अपने गणपति जी के साथ बिठाया था। और इसके बाद बस यहाँ पर ये बच्चे आ गए हैं स्कूल से, सो ये इनकी पार्टी। सो आप देख सकते हैं ना एक एक पैकेट जो है हमारे टिक्कू ने तीनों ले लिए हैं। भले ही हमारे टिक्कू खाते नहीं हैं, पर बस जो है ना इन्हें खेलने के लिए चाहिए होता है। आज यहाँ पर निक्कू का हक्का नूडल्स खाने का मन था, सो मैं वही बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था, इसमें नमक साथ में ही एक चम्मच ऑयल डाल दिया है और इनको मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर पैन लिया था, इसमें प्याज, शिमला मिर्च, साथ में ही टमाटर जो है लंबे लंबे कट करके ऐड कर दिए थे। और बस दो से तीन मिनट चलाने के बाद इसमें मैं थोड़े से सूखे मसाले ऐड करूँगी। तो थोड़ा सा मैंने जीरा पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा यहाँ पर मैंने नमक ऐड कर दिया है। तो बस यहाँ पर जो है ना थोड़ा टेस्ट अच्छा आएगा। बाकी यहाँ पर सॉसेज डाले हैं, चिली सॉस, टमाटो सॉस, साथ में ही शेज़वान चटनी भी ऐड कर सकते हैं।
और बस इसके बाद यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी ऐड कर दिया है, तो इनको भी जो है दो से तीन मिनट हम चला लेंगे। और इसके बाद जो बॉईल करके रखे हुए थे मैंने नूडल्स, तो उन्हें ऐड कर दिया है। तो ये नूडल्स बनाना काफ़ी सिंपल और इजी है और सच बताऊँ तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो मुझे तो मार्केट से ज़्यादा घर के नूडल्स पसंद आते हैं। सो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं फटाफट से मेरे जो है चाउमीन बनकर तैयार है।
हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब लोग। natasha family vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और बस अभी जस्ट बन के आया है नूडल्स, तो मैंने इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की है। तो बहुत टेस्टी बनते हैं और साथ में ही जो है ना, जब भी बच्चों को खाने का मन हो तो घर में ही बना लो। तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, मैं अधिकतर जो है सारी चीज़ें बच्चों को घर में ही बनाकर खिलाते हैं। हाँ तो बेटा आपके लिए बनाए, तो हमारे टिक्कू को तो ये ज़्यादा पसंद नहीं है, सो टिक्कू के लिए खिचड़ी बनाएंगे। और निक्कू को बहुत पसंद है, साथ में ही आज इसकी क्योंकि हॉलीडे थी तो बस निक्कू का नूडल्स खाने का काफ़ी मन था और मैंने बहुत टाइम से नहीं बनाए थे, तो मैंने सोचा चलो बना लेते हैं। और संग में ही बस यहाँ पर जो है टाइमिंग अभी दो बज रहा है, सो अभी जस्ट हम लोग समझ लीजिए लंच में खा रहे हैं ये नूडल्स। मुझे भी काफ़ी पसंद है। पहले नाश्ता कर लेते हैं, फिर मिलती हूँ।
और इसके बाद मैंने यहाँ पर टिक्कू के लिए एक टिफ़िन मंगाया हुआ था। सो बस यहाँ पर इसको अनबॉक्सिंग कर देती हूँ। तो ये जो है मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया है और मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पैकेजिंग ओपन कर दी है। साथ में ही बस यहाँ पर जो है ना इसकी ऊपर लगी हुई पन्नी भी हटा देती हूँ। और क्वालिटी मुझे ठीक लगी, बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं कहेंगे पर हाँ ठीक है, क्योंकि इसका मैं शॉर्ट वीडियो भी बनाकर आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। सो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें चार खाने दिए हुए हैं। सो अलग-अलग खाना हम इसमें रख सकते हैं। साथ में ही एक ऊपर स्पून है और इसकी कीमत जो है ना चार सौ निन्यानवे है। और बस इसके बाद यहाँ पर जो है ये कपड़े वगैरह रखे हुए थे, सो इन्हीं को फोल्ड करके रख रही हूँ। और साथ में ही जो कपड़े जहाँ के होते हैं तो मैं कोशिश करती हूँ वहीं रख दूँ, क्योंकि फिर जो है ना आ, कपड़े सारी जगह फैले फैले दिखते हैं ना तो मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। यहाँ पर मैंने रूम को क्लीन कर दिया है।
हेलो एवरीवन, टाइम यहाँ पर शाम के सात बज गए हैं। सो बस यहाँ पर फटाफट से खाना बनाती हूँ और आज बनानी है मुझे भिंडी की सब्जी, मेरे परिवार को बहुत पसंद है। और साथ में ही आज जो है तो मम्मी जहाँ रहती है तो वहाँ पर भी जो है गणपति जी की स्थापना हुई है। सो आज जो है मम्मी को महा आरती का मौका मिला है। सो बस इसीलिए हम लोग भी जो है ना मम्मी के साथ आरती करेंगे। सो इसीलिए फटाफट से सारे काम कर लेती हूँ। साथ में ही अपने बप्पा के लिए भी मैं प्रसाद बनाऊंगी और पूजा वगैरह करके जो है आठ सवा आठ बजे तक जो है हम लोग जाएंगे मम्मी के घर। सो चलिए फटाफट से काम कर देते हैं शुरू। और मैं उसकी क्लास के लिए गया हुआ था तो बस उसके पापा से लेते हुए आएंगे। और टाइम सात बज गया है तो बस एक घंटे की ही क्लास थी। सो बस वो लोग भी आने वाले हैं जब तक मैं यहाँ सब्जी की तैयारी करती हूँ। और टिक्कू हमारे आज काफी लेट सोए थे, सो इसीलिए अभी सो रहा है तो उसे भी उठाऊंगी।
तो चलिए फटाफट से जो है खाने की तैयारी कर लेते हैं। संडे सो बस मैंने ये छोले भिगो के रखे हुए हैं, तो कल सोच रही हूँ छोले भटूरे बनाएं क्योंकि निक्कू के काफ़ी ज़्यादा फेवरेट है और हमारे घर घर में बहुत कम जो है ना ऑयली चीज़ें बनती हैं। पर मेरा मन है क्योंकि बच्चों के लिए काफ़ी टाइम से अच्छा नहीं बनाया और जब से ब्लॉगिंग करने लगी हूँ ना तो बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिलता है, क्योंकि इस यूट्यूब को भी जो है दो से तीन घंटे देने ही पड़ते हैं। तो बस कल बच्चों के लिए स्पेशल बनाऊंगी, सो बनाऊंगी कल छोले भटूरे, सो उसकी रेसिपी आप लोगों को शेयर करूंगी। तो बस यहाँ पर जो है ना मेरे छोले मैंने रखे हुए हैं, तो ये फूल जाएंगे तो मैं इन्हें रात में ही बॉईल करके रख दूंगी ताकि मॉर्निंग में जो है ना इकट्ठा काम ना करना पड़े।
और बस यहाँ पर जो है मैं फटाफट से सारी भिंडियाँ काट लेती हूँ। सो मैं यहाँ पर बस गोल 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 छोटी छोटी भिंडी कट कर लूँगी और बहुत सिंपल बनाती हूँ मैं भिंडी की सब्ज़ी। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जो है सरसों का तेल, साथ में ही लहसुन और दो तीन हरी मिर्च ऐड कर दी और बस इसके बाद यहाँ पर ये भिंडी ऐड कर दूँगी और बस इन्हें जो है ना अच्छे से भून लेंगे। तो बस मैं हमेशा जो है भिंडी ऐसी ही बनाती हूँ क्योंकि सिंपल भिंडी खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है। कभी-कभी मन होता है तो मैं जो है मसाले की भी भिंडी बना लेती हूँ। और साथ में यहाँ पर बस मैंने नमक ऐड कर दिया है और बस अब जो है ना हम ढक्कन रख के पकाएंगे और इसके बाद बस इसमें नींबू ऐड कर देंगे। और अभी मैं यहाँ पर बना रही हूँ बप्पा के लिए प्रसाद। सो मैंने यहाँ पर बेसन लिया था, सो इसे जो है डायरेक्ट मैंने यहाँ पे पैन में ही छान लिया है। और ये एक कटोरी बेसन था छोटी और इसके बाद दो बड़े चम्मच मैंने घी ऐड कर दिया है। सो और बेसन को जो है अब हम धीमी धीमी आंच पर भूनेंगे। साथ में यहाँ पर हल्की हल्की सी जो है इसमें गुठलियाँ बन गई थी तो मैंने जो है इसे चम्मच से फोड़ दिया है। और बेसन भुनने के बाद बस यहाँ पर मैं एक गिलास दूध ऐड कर दूंगी। मैंने छोटा गिलास दूध लिया था और बस इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर दूंगी। तो बस यहाँ पर जो है इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो है ना चीनी हमारी अच्छे से घुल जाए और साथ में ही बेसन में मिक्स हो जाए। तो ये मोदक ना काफ़ी जल्दी बन जाते हैं और सच बताऊँ खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। और बेसन की बर्फ़ी, बेसन की चीज़ें तो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेसन सारा इकट्ठा हो गया है और काफ़ी चिकना भी हो गया है। तो बस यहाँ पर मैं थोड़ा सा और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि ये और अच्छा हो जाए। सो बस यहाँ पर सारे बेसन को मैंने इकट्ठा कर लिया है और इसके बाद बस इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। तो इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और मैंने यहाँ पर ये मोदक का मोल्ड लिया है। सो बस यहाँ पर इससे जो है ना फटाफट से हम मोदक बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा अच्छे जो है ये मोदक बने हैं और जितने देखने में अच्छे थे सच बताऊँ खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी थे। सो ये हमारे बेसन के मोदक बनकर तैयार हैं। चलिए सो अब जो है मैंने प्रसाद बना के रख दिया है। इसके बाद सब्जी भी मेरी बन गई थी तो मैं यहाँ पर बनाऊंगी रोटियाँ। सो उसके लिए मैंने आटा गूंद लिया था और बस फटाफट से रोटियाँ सेक कर रख दूँगी। तो मुझे जो है मम्मी के साथ जाना था तो मैंने सोचा पहले जो है ना खाना बना के रख दें क्योंकि आते समय काफ़ी लेट हो जाए।
घर में आरती करने के बाद बस अब हम लोग आ चुके हैं यहाँ पंडाल में। सो आप देख सकते हैं ना बच्चे काफ़ी खुश हो रहे हैं और सामने आप देख सकते हैं ये गणपति जी का पंडाल बना हुआ है। तो बस मम्मी हमसे पहले आ गए थे, तो बस मैं मम्मी यहाँ पर बैठे हुए हैं और इसके साथ में ही मम्मी यहाँ पर जो है पूजा वगैरह कर रही हैं। साथ में ही बस जो है गणपति जी की। और इसके बाद यहाँ पर शंकर जी का मंदिर बना हुआ है। सो यहाँ पर बस सभी लोग जो है शंकर जी की भी आरती करेंगे। और पूजा वगैरह हो गई थी। टाइम यहाँ पर जो है साढ़े नौ बज गया था। सो बस दोनों बच्चे घर जाने की ज़िद कर रहे थे, तो इन्हें यहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा था, पर मैंने बोला था थोड़ी देर और बैठते हैं, पर ये लोग नहीं माने। तो बस जो है फिर हम लोग घर पर चले गए थे। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं पंडाल दिखा देती हूँ। साथ में यहाँ पर काफ़ी सारे लोग भी आए हुए थे। तो बस जो है पूजा पाठ करके काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और मम्मी यहाँ पर रुक गई थी और बस मैं जो है दोनों बच्चों के साथ चली गई थी। साथ में यहाँ पर जो है ना बच्चों का डांस कंपटीशन रखा गया था, पर बच्चों का बिल्कुल मन नहीं था। सो बस मैं आ चुकी हूँ यहाँ घर पे। और इसके बाद यहाँ पर मैं आपको लेकर चलती हूँ अपने न्यू प्लॉट पे। सो हाँ, हम लोगों ने प्लॉट लिया है और इसी पर जो है हम अपना नया घर बनवाएंगे, क्योंकि हमने बने हुए देखे तो वो हमारे बजट से बाहर जा रहे थे। तो बस हमने जो अभी इस टाइम प्लॉट ही ले लिया है। सो ये आप सीधे रोड देख रहे हैं, तो बस इसी रोड पर हमारा प्लॉट है और यहाँ पर बिजली के खंभे वगैरह लग रहे हैं, तो वही रखे हैं। तो बस जहाँ से मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, तो यहीं पर जो है हमारा प्लॉट पड़ेगा। और साथ में ही यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं खेती खेत हैं, बाकी अभी जो है मकान बनना शुरू नहीं हुए हैं क्योंकि ये फेज़ टू है और सामने आप देख रहे हैं वो फेज़ वन है। तो वहाँ पर जो है कंस्ट्रक्शन का काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है, पर यहाँ पर अभी थोड़ा सा काम रह गया है तो इसलिए नहीं हुआ। और साथ में ही आप देख सकते हैं ये काफ़ी बड़ा मेन रोड है।
तो हमने जहाँ पर प्लॉट लिया है ना तो वहाँ सामने जो है गार्डन है और काफ़ी बड़ा गार्डन है, तो इसलिए हमें यहाँ काफ़ी अच्छा लगा। और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा चौड़ी रोडें हैं यहाँ पर और काफ़ी अच्छे जो है ना फुटपाथ भी बने हुए हैं। तो बस यहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी। तो बस जहाँ पे मैं खड़ी हुई हूँ यहीं पर हमारा प्लॉट है। तो बस जो है मॉर्निंग वॉक के लिए हम यहीं पर आते हैं। सुबह डेली जो है अपने प्लॉट को देखकर जाती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कुछ टाइम बाद जो है हम यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करेंगे। पर अभी तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा काम बाकी रह गया है, तो अभी तो कंस्ट्रक्शन काम शुरू नहीं हुआ है, पर एक से दो महीने लगेंगे तो जो है कंस्ट्रक्शन काम शुरू हो जाएगा। और आप देख सकते हैं ना काफ़ी बड़ी कॉलोनी है और बहुत अच्छी यहाँ पर जो है ना कटी है, साथ में ही रोड है, काफ़ी ज़्यादा चौड़े चौड़े हैं, तो इसीलिए हमें जो है ये कॉलोनी पसंद आई। और बस ये बना हुआ है मेन गेट। सो चलिए फ्रेंड्स, आज मैंने आप लोगों को फाइनली अपना प्लॉट दिखा दिया है। सो आप लोग बताइएगा कैसा है। तो आज के इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। और अगर आपको आज का मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग।